Hello hi everyone, stock tip 1 में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एनसीसी शेयर्स के बारे में, इनफैक्ट बात करेंगे BHEL शेयर्स के बारे में भी। तो चलिए सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले आप लोग को कुछ बता देना चाहता हूँ। अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए फॉर माई लेटेस्ट अपडेट। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखें एनसीसी शेयर तो आज के दिन क्या ही खतरनाक फ्लो बनाते हुए दिखी है। यहाँ पे देख सकते हैं 8.37% अच्छी खासी ऊपर, लगभग लगभग बात करें तो 10% तक भी ऊपर जाते हुए दिखी है। ऐसा नहीं है 10% तक ऊपर जाते हुए नहीं दिखी है। यहीं पे आज के दिन अगर हम लोग बात करें तो देख सकते हैं स्टार्टिंग से बहुत प्यारे तरीके से अप ट्रेंड को फॉलो करते हुए दिखा था। एंड इवन अगर बात करें हम लोग निफ्टी के साइड तो निफ्टी किस तरीके से फ्लो बनाते हुए दिखी थी यहाँ पे आप देख सकते हैं। निफ्टी के निफ्टी भी एक अच्छी खासी अप, अपर ट्रेंड को फ्लो बनाते हुए दिखी थी। यहाँ पे देख सकते हैं 0.80% तक ऊपर रहते हुए दिखी थी। यहाँ पे बीच में साइडवेज मार्केट क्रिएट जरूर होते हुए दिखा था, बट यहीं पे अगर बात करें एनसीसी में तो एनसीसी बहुत नेक्स्ट लेवल का मूव करते हुए दिखी है। अगर आपको याद हो कल के भी दिन मैंने एनसीसी के वीडियोस अपलोड की थी एंड इसलिए आप लोग से बोल रहा हूँ कि जितना ज़्यादा हो सब्सक्राइब करो तभी मेरी लेटेस्ट अपडेट आपको मिल पाएगी। बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलना। चलो अब मेन इंपॉर्टेंट चीज़ के पे, पे बात करते हैं। यहाँ पे जो जंप दिखाई है, जो अभी हमारा टारगेट सब था, ये सारे टारगेट को अगर हम लोग ध्यान दें और यहाँ पे अगर बात करें डिलीवरी तो अभी डिलीवरी कम होते हुए दिख रही है, 27.85 की डिलीवरी। देखो एक चीज़ क्लियर मैं बता देता हूँ, एनसीसी पे पहले जिस तरीके से 5 डेज पे अगर फ्लो देखे, 5 डेज का फ्लो, तो यहाँ पे देख सकते हैं शेयर लगातार डाउन जा रही थी। ऐसा नहीं है मतलब कि मतलब रुक जाए कुछ टाइम के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी ट्रेंड को किस तरीके से बहुत बुरे तरीके से गिरते हुए शेयर देखने को मिल रही थी। इवन 1 मंथ पे आ जाए तो आप देख लो क्या ऐसा फ्लो था। यहाँ पे शेयर टू हंड्रेड, 268 तक चली गई थी मार्केट में, फिर उसके बाद मतलब बहुत ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रही थी एंड हमारा टारगेट चांसेस और भी ये नीचे आते हुए दिखेगी। ये ऑफकोर्स जंप आपको देखने को मिला, लास्ट टाइम भी जो निफ्टी ऊपर भागी थी तो यहाँ पे जंप अच्छा देखने को मिला था, तो मतलब जब लास्ट टाइम निफ्टी भागी थी, बट उसके बाद फिर से डाउनफॉल। तो इसलिए इसको लेके ज़्यादा हैप्पी नहीं होना है आपको, क्योंकि मे बी हो सके फिर से डाउन आते हुए दिखे। और यहाँ पे जो अभी जाके रुकी है ना, तो हम लोग बात करें तो ये हमारा शॉर्ट टर्म का रेसिस्टेंस है, यहीं पे आके रुकी है। लास्ट टाइम आप ध्यान दो तो यहीं पे हमने हमें रुकते हुए दिखी थी, तो इसलिए अभी आप इतना एक्साइटेड मत हो अगर आप बाइंग करने का भी सोच रहे हो, क्योंकि अभी पूरे के पूरे मार्च, मार्च अभी खत्म नहीं हुआ है एंड मार्च थोड़ा सा है, थोड़ा सेंटिमेंटल है मार्च, तो आपको ये सारी चीज़ पे फोकस रखना है। गिर सकता है किसी भी वक्त मार्केट। और यहीं पे अगर बात कर लेते तो हम लोग अगर बहुत अच्छे से ध्यान दें तो कितनी डाउन आ सकती है, सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क यही रहता है कितनी डाउन आ सकती है। तो आप लोग जैसे अगर देखो तो यहाँ पे शेयर अगर हम लोग वन ईयर पे आ जाते हैं, वन ईयर के पैटर्न को ध्यान दें तो वन ईयर के पैटर्न पे आप देख सकते हैं किस तरीके से फ्लो बनाई थी। शेयर हमेशा मतलब लगातार एक अच्छी तेजी बनाई और यहाँ पे हमें कुछ सस्टेन करके डेवलप करते हुए दिख रही थी। तो हो सके कि आपको शेयर कुछ 180 टू 160 के बीच में दिखे तो एक बेस्ट बाइंग एरिया आपके लिए बन जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोग के लिए लिख देता हूँ बाइंग एरिया, तो आप लोग को दिक्कत नहीं होगा। ये भाई एट 160 टू 180 ये एरिया हो सकता है कि यहाँ पे डिलीवरी भी बढ़ते हुए दिखे तो आपका बाइंग एरिया बढ़ने का पूरा का पूरा चांसेस रह सकता है। ये एरिया आपका एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है बाइंग के लिए। अब आ जाते हैं BHEL शेयर्स पे। BHEL पे बात करें तो BHEL देखो तो आज के दिन इसमें भी कोई कमी नहीं है। एंड यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो देख सकते हैं फाइव डेज से यहाँ पे तेजी है, मतलब यहाँ पे छोटा ही जंप देखने को मिला था, ऐसा कुछ खास बड़ा जंप नहीं, बट हाँ तेजी बनाई मार्केट में। अब तेजी बनाई तो उस तेजी को हम लोग और भी ज्यादा ध्यान देते हैं। क्यों सबसे पहला तेजी हमें देखने को मिला, तो सबसे बड़ा रीजन, सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ की साइड बात करते हो, B BHEL bags 1600 megawatt thermal plant order in from NTPC. एक ये न्यूज़ था जिसके चलते ये नोन में फिर से आ गई, क्योंकि BHEL का और भी बुरा हाल से गिरते हुए दिखा था BHEL। अगर आपको याद हो तो मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा, BHEL के सबसे पहले हम लोग ए वन ईयर के चार्ट पैटर्न पे चल रहे थे, तो BHEL किस लेवल पे भागते हुए दिखी थी, एक नेक्स्ट लेवल का फ्लो मेंटेन करते हुए दिखी थी। एंड अगर आपको याद हो तो 10% की तेजी आते हुए दिखी थी। फिर उसके बाद यहाँ पे मेजर डाउनफॉल। देखो BHEL की फंडामेंटल स्टॉक की मैं वीडियो बना दिया हूँ, अगर आपको फिर से देखना है BHEL की फंडामेंटल तो आप कमेंट कर दो फंडामेंटल, तो मैं BHEL की फंडामेंटल की स्टॉक बना दूंगा। यहाँ पे अगर मतलब स्टॉक की वीडियो बना दूंगा। यहाँ पे BHEL का ज्यादा से ज्यादा चांसेस रह सकता है डाउन आते हुए दिखे। एंड BHEL भी वही रीजन तक आ सकती है, मतलब अब मैं बोलूं तो लगभग लगभग आपको मे बी हो सके तो 120 तक आते हुए दिख जाए, मतलब 120 बहुत ज़्यादा मैं डाउन बोल दिया, 160 से 140 का चांसेस बन सकता है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि आप लोग को दिक्कत ना हो। देखो आप लोग के दिक्कत ना होने के लिए मैं इतना सारा चीज़ लिख रहा हूँ बार बार, तो आप लोग भी सपोर्ट करो जितना ज़्यादा हो जाए। यहाँ पे 140 टू 160 तो ये आपका सपोर्ट रेंज एरिया रहेगा। जो लोग बहुत पहले से बाई किए हो तब एक्चुअली अगर आप बाइंग करना भी चाहते हो तो आपको ये सारी एरिया एक बेस्ट है, बट 120 का भी एरिया आपको बेस्ट मिल जाएगा। फंडामेंटली अगर स्टॉक पे ध्यान दे तो यहाँ पे फंडामेंटल से मेरे नज़र में उतना मैं अच्छा रेटिंग नहीं दिया हूँ इसके फंडामेंटल को, बट बात यही है गवर्नमेंट स्टॉक है, डिविडेंड सब देती है, ये सारी चीज़ को लेके लोगों की इन्फ्लुएंस ज़्यादा रहती है इस स्टॉक में, तो ये सारा चीज़ एक मेजर रीजन है, आप लोग को ध्यान रखना पड़ेगा। इवन बात करें इसकी होल्डिंग्स जो बनते हुए दिख रही है, बहुत कम होल्डिंग्स अभी के टाइम में, यहाँ पे 26.37 की होल्डिंग्स होते हुए दिखी है, तो मोस्ट प्रोबेबल चांसेस हो सकती है गिरते हुए दिखेगी मार्केट में। तो कोई अगर फ्यूचर में आपको मार्केट में गिरते हुए दिखती है तो कोई बिग डील नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मतलब आपको खुद पता होना चाहिए कि क्या फ्लो है।
तो अभी के टाइम में मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दे रहा हूँ, यहाँ पे जो करंट सिनेरियो है, सिचुएशन है, तो इस पॉइंट पे लोगों, लोग सब क्या करते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं। सबको पता है कि ये डाउन जाएगी, इस तरीके का फ्लो बना हुआ है, डाउन जाएगी, एंड यहाँ पे सब ऑप्शन बाइंग एंड सेलिंग करते हैं। तो यहाँ पे मतलब मोस्ट ऑफ ऑल लोग को पता है, जो लोग बाई करके रखे होंगे यहाँ पे उनको ये चीज़ देखने को मिला होगा आज के दिन। जस्ट मैं आ जाता हूँ वन मंथ पे, या तो आज के दिन हमें ये देखने को मिला। देख लो, मैं आपको बता दूं कितना बड़ा ट्रैप होता है, आप कितने बुरे तरीके से फंस सकते हो। जस्ट एग्जांपल मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे 25 पे थी, ओके, कब 15 मार्च को 25 पे थी, अभी 3.5 पे है। डिफरेंसेस देख रहे हो, आइडिया खुद लगा लो। एंड यहाँ पे बाय, मतलब आप खुद अगर ट्रेड लेने का सोच रहे हो तो आप खुद आइडिया लगा लो किस पॉइंट पे आ चुकी है। तो आप बहुत केयरफुल होकर ट्रेड करना, एंड ज़्यादा चांसेस है कि डाउन आते हुए दिखेगी, बट हाँ केयरफुल रहना, कभी भी ट्रेड करने से पहले केयरफुल रहो। बस मैं यही आप लोग को बोलूँगा कि ट्रेड करने से पहले केयरफुल रहो। अभी के लिए तो इतना ही, बट चैनल नहीं सब्सक्राइब किए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, इनफैक्ट बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए। एनसीसी की भी बात करें तो यहाँ पे जो एनसीसी को लेके सब बात कर रहे हैं कि यहाँ पे कौन, बहुत कोई को तो ये भी नहीं पता ये कौन से ये, अ, सेक्टर में काम करती है, तो मैं आप लोगों को क्लियर बता देता हूँ, ये इंफ्रास्ट्रक्चर के सेक्टर में है, आप देख लो सिविल कंस्ट्रक्शन, तो यहाँ पे इसी सेक्टर में ये काम कर रही है। तो बहुत कोई का डाउट था सर ये कौन सी सेक्टर, बहुत कोई को नहीं पता इसका, इस कंपनी के बारे में। एंड इसकी ऑप्शन चेन भी आप देख सकते हो, sorry option chain is not available, गलती मैंने कर दिया, यहाँ पे BHEL की अवेलेबल है, आप देख सकते हो। Thank you, have a nice day. Please subscribe this channel and don't forget to click on bell icon. Last most important thing guys, this video is just for educational purpose. तो अगर इन्वेस्ट करने का प्लान कर रहे हो तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं तो खुद से एनालाइज कर लो। एंड यहाँ पे मेरा एक और अकाउंट है फाइनेंस का फंडा, Instagram पे आप मुझे इधर भी अप्रोच कर सकते हो अगर कुछ डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए, बहुत पैनिक हो गए हो, टेंशन है मार्केट को लेके, तो हाँ आप मुझे इधर अप्रोच कर सकते हो, हम लोग इधर भी बातें कर सकते हैं। तो अभी के लिए तो इतना ही, जल्दी जाओ, इधर बहुत कम फॉलोअर्स है, सपोर्ट करो जितना ज़्यादा हो सके। Thank you, have a nice day.